प्रदीश की सुखविंदर सिंग सुखु सरकार ने साथ मंत्रियों के साथ कैबिनेट का विस्तार किया है लेकिन सुखविंदर सिंग सुखु कैबिनेट में कुलू, मंडी, लोहौसपिती की अंदेखी की गई है जिसे लेकर जंता में भारी रोश देखने को मिर रहा है लोगों का कहना है कि कुलू से सुंदर सिंग ठाकूर और लाहॉल स्पीदी से रवी ठाकूर मंत्री मंदल की रेस में शामिल थे लेकिन मंत्री मंडल को लेकर प्रतिभा सिंग, सुक्फिंदर सिंग और मुकेश अगनी होतरी द्वारा अपने चहितों के लिए लॉबिंग की गई लेकिन जिस परकार कैबिनेट में कुलू मंडी लोहस्पिती की अंदेखी की गई है तो ऐसे में 2024 में लोगसभा चुनावों को लेकर प्रदेश की कॉंग्रिस सरकार को इसका खाम्याजा भी भुगतना पड़ सकता है हमारे विधायकों को भी मंत्री पड देने चेह थे जी देखिए जिस परकार से हमारे कुलू और मंडी लोहस्पिती की जनता को अंदेखा किया गया है जिस परकार हमने यहां से अपने विधायक जिता के बेज़े हैं उनको किसी भी मंत्रिपद में नहीं लिया गया है, जिस कारण जनता में काफी रोशपद है, जो ये सरकार कर रही है बहुत ही गल्त भामना से है, इस प्रकार से देखो आने वाले समय में भी चुनाब आने हैं, कई न कई सरकार को आने वाले समय में इस कम ख्यादा बुक्तना बतब एगा नहीं सुन्दर ठाकृ और भी ठाकृ को मंत्री मिलना चुई इसलिए हमारे पबलीक को और उसमें शुर्ब उसमें गुसे में हैं वागे क्या जैता है सरकार् ने मंत्री में और अगठन कह और हमारे मंड़न पर तीय और कुलू का कोई उसमें हमारे नुमाइदों को जो कुलू, लाहौल और मंडी की इन तीनों डिस्टिक से कोई भी नहीं बनाया इससे हमें थोड़ा सा धक्कार लगा है उसमें हमारे खिल्लू को दरकिनार किया गया है इससे हमारे जो पब्लिक में जो गल्प मेसेज जाएगा जो हम लोगों ने रोश भी है और हम लोगों जो इस पर जो मिनिस्टरी नहीं बनाने से पब्लिक में यहां पर बहुत रोश है और हम चाहते हैं कि अभी भी गोवर्मेंट के पास या हमारे चीफ मिनिस्टर के पास अभी भी समय है कि समय रहते हुए हमारे इन तीन जिलों में से एक या दो मिनिस्टर कम से कम लिया जाए इस इस से कि लोगों को मन में ठेस नहीं पहुंचेगी और हम लोगों ने जिस तंग से मैनत करके इन ये इलेक्शन में काम करके इनको जिताया है उससे हमें बहुत धक्कार लगा कि हमारे नुमाइंदे जो इलेक्ट हुए हैं उन्होंने हमें मतलब उनको मिनिस्टर नहीं बनाए गया